हेलो, कैसे हैं सभी? मेरा ऐसा मानना है कि एकदम मस्त होंगे और आपका जीवन बहुत अच्छे से कट रहा होगा और आशा करता हूँ कि आप जो अपने प्रयास में लगे हुए हैं लक्ष्य के हासिल करने में, वो आपको लक्ष्य मिलेगा और जीवन और अच्छे से चलेगा। मेरा आज का जो आपको मिलवाना है वो एक ऐसे शख्सियत से मिलवाना है कि आप उनसे जब मिलेंगे, आप उनके बारे में जब सुनेंगे तो एकदम ऊर्जा से परिपूर्ण हो जाएँगे और बहुत सारी चीजें आपको सीखने को मिलेंगी। जैसा कि हम अपने जीवन में बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है, सुना है कि मेरे पास ये कमी है, मेरे पास वो कमी है, अगर मेरे पास ये होता तो मैं ये हासिल कर लेता। तो हम रोना रोते रहते हैं परिस्थितियों बस कि ये चीज नहीं होगी, वो चीज नहीं होगी और सारा समय निकल जाता है और कुछ भी हासिल नहीं कर पाते। लेकिन आज जो आपको मैं मिलाने जा रहा हूँ वो एक ऐसी लड़की हैं, 16 साल की हैं, जिन्होंने एक बहुत बड़ा मुकाम उस स्थिति में हासिल किया है जो उनको एक शारीरिक रूप से पूरे परिपूर्ण नहीं है। भगवान की ऐसी किस्मत, ऐसा, अ, उनको ऐसा मिला कि उनको जब पैदा हुई तो उनको एक फोकोमेलिया बीमारी होती है जिसमें शारीरिक विकास पूरी तरह से नहीं हो पाता, कोई अंग जो है वो सही तरह से विकसित नहीं हो पाते। और जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हैं आपकी शीतल देवी और इनके दो हाथ जन्म से ही नहीं है पूरी तरह से। फिर भी इन्होंने इस कमी के होने के बावजूद जो स्थान प्राप्त किया है वो काबिल तारीफ है। मतलब अभी जो पैरा ओल-, अ, ASION GAMES हुए हांगझाऊ चीन में, उन्होंने, इन्होंने 3 मेडल प्राप्त किए उसमें, 2 गोल्ड 1 सिल्वर। तो कितनी ही ये बात आपको प्रभावशाली देती है, कितनी बात आपको एकदम से, अ, एक आपका साहस बढ़ाती है कि आप ये देखिए कि इन्होंने अपनी कमी को, जो कमी थी, जो ऐसी स्थिति में तो लोग कहते हैं भाई मेरे तो हाथ ही नहीं, मैं क्या कर सकता हूं, उस, उसके बावजूद इन्होंने जो मुकाम हासिल किया है, जो एक देश का नाम रोशन किया है, वो एक काबिले तारीफ है। तो मेरा कहने का मतलब है कि आप में हिम्मत है, आप में जज्बा है, तो आप कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी हासिल कर सकते हैं। कि आपका जज्बा इतना ऊँचा होना चाहिए, इतना आसमान जैसा होना चाहिए कि सारी परिस्थितियाँ उसके सामने छोटी पड़ जाएँ। किसी ने कहा है ना कि खुदी को कर इतना बुलंद तकदीर से पहले कि खुदा बंदे से पूछे कि बता तेरी रजा क्या है। तो मतलब अपने आप को इतना बुलंद करिए, अपने इरादों को, कि कोई भी चीज आपके सामने टिक नहीं पाएगी परेशानी, और आप इस देश का, इस समाज का, अपने परिवार का नाम रोशन करेंगे। जीता जात का उदाहरण आप देख लीजिए अपने सामने, शीतल देवी जो आप देख रहे हैं, <clears throat> हाथ इनके नहीं है और इन, ये तीरंदाजी में इन्होंने 3 मेडल जीते हैं, 2 गोल्ड 1 सिल्वर। पैरा ASION GAMES अभी हांगझाऊ में चीन में हुए थे, वहाँ पे इन्होंने जीते हैं। आप देख सकते हैं कि जो निशाना लगाती हैं, कितना कठिन है ये चीजें, अपने पैर से निशाना लगा रही हैं, हाथ ना होने के बावजूद जो निशाना एकदम सटीक है। गोल्ड मेडल जीतना कोई हँसी बात नहीं है कि एकदम से गए और गोल्ड मेडल मिल गया। गोल्ड मेडल इतना फर्स्ट नंबर, तो कहने का मतलब है इन्होंने पहला नंबर जीता, दो गोल्ड मेडल जीते, एक सिल्वर जीता है। और ये कितनी मेहनत का काम है, कितना इन्होंने प्रयास किया होगा, कितनी कठिन तपस्या की है जब ये मुकाम हासिल किया है। तो ये जीता जागता एक उदाहरण है हिम्मत का कि हिम्मत है तो कुछ भी हासिल किया जाता है। हिम्मत का दूसरा नाम है शीतल देवी। आप देखिए, <clears throat> इन्होंने जो मैंने बता चुका हूं कि इंडिविजुअल कंपाउंड में एक गोल्ड प्राप्त किया, मिक्स टीम कंपाउंड में एक गोल्ड प्राप्त किया, डबल कंपाउंड में इन्होंने एक सिल्वर मेडल प्राप्त किया है। तो ये बहुत ही बड़ा मुकाम है जो इन्होंने हासिल किया है। और आप देखें हमारे माननीय प्रधान जी, प्रधानमंत्री जी NARENDRA MODI जी जब इनसे मिले तो सर पे हाथ रखा, क्यों ना रखें, एक भारत के लिए बहुत ही गौरवान्वित एक मतलब ऐसा क्षण है कि एक हमारा सीना फक्र से चौड़ा कर देता है। जरा देखिए 16 साल की उम्र क्या होती है भाई, कुछ भी नहीं होती। बहुत से लोग तो 30 साल के हो जाते हैं फिर भी जीना नहीं सीखते, हिम्मत उनमें नहीं आती। 16 साल की एक बच्ची जिसके हाथ नहीं है, फोकोमेलिया बीमारी की वजह से उनके हाथ नहीं है, तो ये आप देखिए मोदी जी के मुस्कुराहट देखिए, हमारा भी बहुत मन एकदम से प्रफुल्लित हो गया। तो आप ये देख रहे हैं, एक्चुअली था ये बचपन में जब इनको थोड़ा सा आयु और थोड़ी कम थी तो आर्मी ने इनको गोद ले लिया और आर्मी ने अपनी देखरेख में इनको ट्रेनिंग दी, इनको सिखाया खेलना। और वो आर्मी भी, इसलिए मैं आर्मी, अपनी इंडियन आर्मी के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने एक ऐसे परिस्थिति में शीतल देवी की सहायता की और सही योग्यता को पहचाना और जिन्होंने नाम रोशन किया देश का। आप देख रहे होंगे सब इमेज, आर्मी के लोग साथ में खड़े हैं, उनके मम्मी पापा साथ में हैं, माता पिता साथ में हैं। तो कितना ही ये एक गौरवान्वित, मतलब कि एकदम से प्राउड फील कराने वाला क्षण है। तो मेरा कहने का मतलब यह है, मैं आपको बता रहा हूं <clears throat> कि हम जो, मैं यहाँ पे कहने का मतलब यह है कि बहुत सारे लोग मैंने लाइफ में देखे हैं अपने जीवन में, वो क्या कहते हैं कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, मेरे पास एक हाथ नहीं है, मेरे पास एक टांग नहीं है, अगर मेरे पास ये होता, मेरे पास पैसा होता, या वो मेरी हेल्प कर देता, मैं ये कर देता। कुछ नहीं करता वो। हिम्मत है तो आप अकेले ही बहुत कुछ कर सकते हैं, हिम्मत है तो सारा जग आप हासिल कर सकते हैं, पूरी सफलता को अपने उस आसमान की ऊंचाई तक पहुंचा सकते हैं। किसी ने कहा है कि जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर देखना फिजूल है कद आसमान का। तो जब हौसला हमने इतना बड़ा कर लिया है कि हम अपनी आ, मतलब सफलता की ऊंचाई को आसमान तक ले जाना चाहते हैं, तो फिर आप घबराइए मत कि आसमान कितना ऊंचा है, वो आपसे छोटा ही है। आसमान का स्तर आपके हौसले से छोटा पड़ जाएगा। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूं, जीवन में एक बात मेरी याद रखिए कि एक मैंने छोटी सी बात कही लिखी है कि हिम्मत ना हार रे बंदे, लाख आए अड़चनों के फंदे। हिम्मत ने हार रे बंदे, लाख आए अड़चनों के फंदे, जोश भर सीने में दहाड़ रे बंदे, प्रयास सफलता का बड़े रे तेरा, टूटे तेरे विघ्नों का घेरा, मत घबरावे कोई नहीं तेरा, सारे तारे अंधियारे से हारे, एक सूरज ने उजियारा फेरा। तो जब आप इतने चमकदार हो जाते हैं, जब आपका हौसला इतना दमदार हो जाता है, तो आप सूरज की तरह चमकते हैं, आपको जरूरत नहीं है किसी चीज की, आप छा जाएंगे। तो मेरा कहने का मतलब है, जो आज की पीढ़ी मेरी बात को सुन रही है, वो अपने आप में विश्वास पैदा करे। पहली बार, पहली बात अपने अंदर ये देखे कि हमको सब कुछ दिया है भगवान ने, हमें जो चाहिए, अच्छा दिमाग, अच्छा शरीर, सब कुछ है, तो क्यों ना हम सही बातों पे आगे बढ़ें, अपने लक्ष्य को हासिल करें, इस देश का, इस समाज का नाम रोशन करें, जैसा कि शीतल देवी ने रोशन किया है। उनसे प्रेरणा लेते हुए आज की वीडियो में समाप्त करता हूं और आपसे गुजारिश करता हूं कि मेरी बात पे आप ध्यान देंगे और अपने जीवन में अपना लक्ष्य पाएंगे और अपने परिवार का, अपने देश का नाम रोशन करेंगे। जय हिंद, जय भारत।